हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Wale में। और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपको Revise Return फाइल करना है तो आपको कैसे फाइल करना है एंड कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपका रिटर्न जो है वो प्रॉपरली प्रोसेस हो जाए, कोई भी एरर ना आए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप टैक्सेशन से अपडेटेड रह सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो Revise Return फाइल करने के लिए बेसिकली आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ई फाइल पे क्लिक करना है एंड Income Tax Return पे क्लिक करना है और यहाँ पे करना है File Income Tax Return। इस पे क्लिक करने के बाद आपको असेसमेंट या सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऑनलाइन मोड आप सेलेक्ट कर सकते हैं एंड उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इंडिविजुअल हैं आप, इंडिविजुअल पे क्लिक कीजिए, एच एफ है, एच एफ पे क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको बेसिकली क्या करना है, यहाँ पे I T R 1, जो I T R भरना चाहते हैं वो I T R आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आपने I T R 1 भर दिया था अभी गलती से और आपको I T R 2 भरना है तो यहाँ पे I T R 2 आप सेलेक्ट कर लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपको कर देना है प्रोसीड विथ I T R 1 या फिर प्रोसीड विथ I T R जो भी आपने सेलेक्ट किया है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको लेट्स गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ जाता है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप रिटर्न क्यों फाइल करना चाहते हैं। तो बेसिकली मोस्टली सबका फर्स्ट रीजन होता है, मोस्टली रीजन जो है वो फर्स्ट ही होता है। तो यहाँ पे आपको कर देना है कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे बेसिकली जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसमें ही सारा खेल है। आपको basically personal information properly feed करनी है, प्रॉपरली चेक करना है, ठीक है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपका नाम जो है वो प्रॉपरली देख लेना है, एड्रेस प्रॉपरली चेक कर लेना है कि एड्रेस बरोबर है नहीं है। इसके बाद आपका एम्प्लॉयमेंट जो है वो प्रॉपरली है या फिर नहीं है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप Revise Return फाइल कर रहे हैं तो जो फाइलिंग सेक्शन है यहाँ पे आपका जो थर्ड ऑप्शन है ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। अगर ऑटो सेलेक्ट नहीं होता है तो आपको पता होगा तो इनकम टैक्स का पोर्टल प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है अभी भी, इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ कि फाइलिंग सेक्शन जो है वो केयरफुली आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है Revise Return, revised after filing original return। जब आप ओरिजिनल रिटर्न, ओरिजिनल रिटर्न फाइल करते हैं तो यहाँ पे आपको 139.1 सेलेक्ट करना पड़ता है। जब आप Revise Return फाइल करते हैं तो आपको 139.5 सेलेक्ट करना पड़ता है। ओके, वो सेलेक्ट करने के बाद अगर आप नोटिस के अंदर कोई रिप्लाई करते हैं तो बेसिकली इनमें से आता है, बट आप Revise Return फाइल कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे ये सेलेक्ट कर लीजिए और इसको अनटिक ही रहने दीजिए। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट, आपको ये ओरिजिनल नंबर जो है वो ऑटो पॉपुलेटेड होके आता है, ये भी आपको चेक कर लेना है कि ये प्रॉपरली आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये डेट जो है वो भी आपको प्रॉपरली चेक कर लेना है। एंड सेकेंडली, जो लोग Revise Return फाइल करते हैं उनका मोस्टली रीज़न ये होता है, क्योंकि अ, मेरे जितने भी क्लाइंट्स हैं उनका मोस्टली रीज़न ये था कि, अ, one one five B A C one one five B A C उनको सेलेक्ट करना था बट उन्होंने नहीं किया। अभी नहीं किया इसलिए टैक्स जो है वो ज़्यादा उनको भरने को आ गया, उन्होंने टैक्स भर दिया। उसके बाद फिर वो मेरे पास आए कि इन्होंने जो खुद से रिटर्न फाइल किया एंड ये इन्होंने चेक नहीं किया कि वन फाइव बी ए सी में प्रॉफिट है नहीं है या फिर कम टैक्स भरने को आता है। इसके बाद मैंने क्या है किया, उनका जो रिवाइज है रिटर्न है उनको रिवाइज किया और यहाँ पे one one five B A C select किया ताकि उनका जो एक्सेस उन्होंने अमाउंट पे कर दिया है वो अमाउंट उनका रिफंड आ जाए। तो मोस्टली रीज़न ये होता है कि आपने प्रॉपरली कंपेयर नहीं किया कि आप ओल्ड रिजीम में प्रॉफिटेबल है या फिर न्यू न्यू रिजीम में। तो उसकी वजह से आपको यहाँ पे क्या करना है, बेसिकली आपका जो प्रॉफिटेबल है वो एरिया आप सेलेक्ट कीजिए। मतलब कम टैक्स किस में आ रहा है, न्यू रिजीम में या ओल्ड रिजीम में। अगर न्यू रिजीम में आ रहा है तो आपको बेसिकली ऑप्ट कर लेना है और नहीं आ रहा है तो नो कर लेना है। बेसिकली मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे बैंक वैलिडेटेड होना चाहिए। बैंक वैलिडेट नहीं होता है तो आपका रिफंड जो है वो अटक जाता है। तो मेक श्योर कि आपका बैंक वैलिडेटेड हो। कैसे वैलिडेट करना है, यहाँ आई बटन पे लिंक कर दिया है मैंने वीडियो, आप देख लीजिए। आप देखने के बाद अपना रिटर्न जो है वैलिडेट कर पाएंगे। इसके बाद आपको कर देना है कंफर्म। जैसे आप कंफर्म करेंगे, पहला इंफॉर्मेशन आपने प्रॉपरली भर दिया है। अभी सेकेंडली आप जो करेक्शन करना चाहते हैं वो आप करेक्शन कर सकते हैं। इन सारे टैब्स में आप करेक्शन कर सकते हैं और करेक्शन कैसे करना है और एडिट कैसे करना है वो सारी चीज़ें आई बटन पे लिंक कर दी है मैंने, ऑलरेडी मैंने बता दिया था। बेसिक इन्फॉर्मेशन, पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जो चीज़ें थी जो आपको ध्यान में रखनी थी वो मैंने यहाँ पे बता दी है। बाकी सारी जो चेंजेस आपको करनी है बेसिकली आपको पता है क्योंकि आप आईटीआर रिवाइज फाइल कर रहे हैं, दैट मीन्स आपको पता है कि क्या चेंजेस आपको करना है। टैक्सेस पेड में अगर कोई चेंजेस आता है और आपको एडिट करना पड़ता है तो वो कैसे एडिट करना है और कैसे आपको सेव करके रखना है वो सारी चीज़ें मैंने मेरे वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर दी थी। अगर आपने देखा है तो ठीक है, नहीं देखा है तो आई बटन पे मैंने लिंक कर दिया है। इसके अलावा और कोई भी चीज़ ऐसा नहीं है जो आपको ध्यान में रखना है। और आपने आपको जो भी करेक्शन करना है वो करेक्शन कीजिए। करेक्शन करने के बाद आपको रिटर्न जो है वो फाइल कर देनी है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैंने यहाँ पे आपको आपसे डिस्कस कर दिया है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। एंड और वीडियो आपको अच्छी भी लगी होगी, अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching and all the best.